सोमालिया की तच से दूर हिंद महासागर में एक तेल कमपनी से संबंदित एक जहाज श्रमिकों से भरा हुआ है जो पानी के नीचे तेल और गैस पाइपलाइनों पर रख रखाव करते हैं, जिससे अक्तिदिक मौते होती हैं। एक सुबह और जहाज में अलार्म बजना शुरू हो जाता है, इसलिए एंगल एक चोटा सा हार पकड़ लेता है। जिसमें एक बहुत ही युवा कर्मचारी भी शामिल है, जो फिर से विरोध प्रदर्शन करता है। ये दर्शाता है कि लड़का 30 मीटर से नीचे नहीं गया है, लेकिन कारसन अपने आदेशों पर कायम है और मिच को रखता है कार्य प्रभारित। इसके बाद, इंगल युवा जोन्स को खबर बताने जाता है और लड़का वास्तव में पानी के नीचे जाने के लिए उतसाहित होता है। मिच हर्स्टिन की तलाश में जाता है और यह जानकर परेशान हो जाता है कि वो कितना पी रहा है, पहले बताता है कि उसकी शिफ्ट खत्म हो गई है, लेकिन जब मिच ने दोगुना वेतन देने की पेशकशकी तो उसने जाना स्वीकार कर लिया, फिर टीम तयार हो जाती है और जोन्स अपनी गर्भवती पत्नी को फोन करके बताता है कि वही एक दिन देर से आएगा, लेकिन दुरभाग्य से मिच को घर पर कोई नहीं मिला, शन भर बाद, टीम अंततल डाइविंग बेल में प्रवेश करती है और समुद्र की कोन में उतरना शुरू कर देती है, न टीम आखिरकार नीचे तक पहुँच जाती है, जोन घंटी पर खड़ा रहता है जबकि बाकी तीन पाइप ठीक करने के लिए बाहर जाते हैं, तीनों आदमी मरम्मत करने में कड़ी मेहनत करते हैं, लेकिन इसमें थोड़ा समय लगेगा, जोन्स एक खूबसूरत प्रानी क टैरते हुए और अपनी पत्नी की तस्वीर को घूरते हुए अपना मनुरंजन करने की कोशिश करता है, अचानक घंटी पागलों की तरह हिलने लगती है और जोन्स एक जहाज के संपर्त में आने के लिए दौर पड़ता है, जाहिरा तोर पर तोफान आखिरकार आ गया है, लेकिन इससे पहले की जोन्स अधिक विवरन मान सके, जहाज का कौम बंध हो गया, जब जोन्स दूसरों को बताता है कि क्या हुआ था, हर्स्ट ने काम खत्म करने से इंकार कर दिया और मरम्मक पूरी करने के लिए वापस बेल लीविंग एंगल और मिच के पास तैर गया, उसी क्षंड, घंटी फिर से हिलने लगती है और हर्स्ट अपने दोस्तों से जल्दी वापस आने का आग्रह करता है, सौभाग्य से उन्होंने समय पर मरम्मक पूरी कर ली और बेल पर लोट आये जहां उन्होंने अंततल जहाज से फिर से संपर्ट किया, तार्सन का कहना है कि उन पर हमला किया गया लेकिन मिच फिर भी उनसे घंटी को वापस सतह पर लाने के लिए कहता है, घंटी धीरे धीरे उपर उतनी शुरू होती है, लेकिन जितनी उपर जाती है, उतना आधे खिलती है और जल्दी उनका जहाज से फिर से संपर्ट तूट जाता है, अचान की कैविटी में दबाव फंस गया था, लेकिन चाकू के प्रहार से वह तुरंग ठीक हो जाता है, जबकि जोन्स को ठीक होने में कुछ समय लगता है और सिस्टम स्थेर हो जाता है, मिच ने जहाज से दोबारा संपर्ट करने की कोशिश की लेकिन कोई फाइदा नहीं हुआ इंगल ने नुकसान की जाच करने के लिए बाहर जाने का फैसला किया, पता चला कि क्षती केवल कुछ खरोचों की है और बीकन अभी भी काम कर रहा है, शब वहन ने सूची की जाच के और कंबल और प्राथम एक चिकितसा पाई लेकिन कोई जीवित रहने वाला सूट नही ही है, तो उमीद है कि यह परियाप्त होगा, इसके बाद हंगुल जहाच के संतुलन को जोडने वाली गर्बनाल केबलों की जाच करने के लिए तैरना जारी रखता है, वो उस रास्ते का अनुसरन करता है जब तक कि उसे एक परिशान करने वाला दृश्य नहीं मिल जाता, तूफान से जहाच नश्ट हो गया है और वो ढूपते हिस्सों को देख रहा है, मामले को बत्तर बनाने के लिए, इंगल कार्सन इंगल सहित चालक दल के सभी शवों को ढूनता है और बेल पर लोटता है और यह साबित करने के लिए जहाच का एक टुकड़ा गिराता है कि पहले तो मिच ने इस पर विश्वास करने से इंकार कर दिया और जोंस से कॉलम को फिर से आजमाने के लिए कहा, लेकिन एंकल शवों का जिक्र करता है और उसे सच्चाए दिखाने के लिए चिल लाता है, वे सीमित ऑक्सीजन के साथ यहां फसे हुए है इसलिए उनके पास ज्यादा समय नहीं बचा है, एक पल की चुप्पी के बाद खबर को अंदर आने दिया जाता है, एक बहस शुरू होती है जिसे और भी बद्तर बना दिया जाता है, एक कौन बताता है कि कमपनी लॉप्टाउन में है और कोई भी पहले नहीं आएगा और लड़ाई में घू जोडने के लिए एक दूसरे को पकड़ने के लिए तैयार है, लेकिन मिच ने तुरंत उन्हें अलग कर दिया और ऑक्सीजन बचाने के लिए सभी को शांथ होने के लिए कहा, तब मिच को याद आया कि जब वे इसे ठीक करने के लिए नीचे आये थे तब से उनके पास पा जानी चाहिए ताकि उन्हें देखा जा सके, लेकिन मिच नहीं करता है, उसे यह बताने नदी की दबाव अंदर और बाहर बराबर हैं, इसलिए यदि वे उठते हैं, तो यह उन्हें मार सकता है, उसी समय ऑक्सीजन टैंकों में से एक दीला हो जाता है और घंटी की हवा ख ठिर करता है और देखता है कि उन्होंने दो घंटे की सांस लेने वाली गैस खुदी है, एक और तरक सामने आता है कि हर्स्ट एक नई टैंप के लिए जहाज के मलवे की तलाश में जाना चाहता है और इंगल घंटी को तेराने पर जोड देता है, लेकिन मिच का कहना है कि य बहुत जोकिम भरा है और उन्हें बस इंतजार करना चाहिए। जोन्स संचार का प्रयास करना जारी रखता है और अचानक उन्हें एक चीनी मच्छी पकड़ने वाली जहाद से उत्तर मिलता है। जाने की कोई उम्मीद नहीं है। इस बीच हर्स्ट और मिच्छ ये सुनिश्चित करते हैं कि सिलेंड और वाल्व अच्छी तरह से समायोजित हो लेकिन उन्होंने ये भी पाया कि घंटी के शीर्ष पर एक क्रेन ब्लॉक है। जबकि वे वाल्वों को अतिरेक्ट सुरक्षि बनाने पर काम करते हैं। जिससे वह पहले घबरा जाता है और उसकी मदद करने के लिए दोड़ता है। तब ही पता चलता है कि मिच्छ की नाभी फंस गई है। वह उसे अलग करने की कोशिश करता है लेकिन उसके हाथ मिलाने में परेशानी हो रही है इसलिए इंगल बिना किसी सूट की पानी में कूच जाता है। कोनों का अनुभव उसे मिच्छ को उसकी नाभी से तुरंट अलग करने की अनुमती देता है और शववहन की साथ मिलकर वे उसे वापस घंटी में खीच लेते हैं। जैसे ही वे अंदर बनाते हैं। उन्होंने मिच्छ का हेलमेट ह बनाता दिया और गहरी सास लेते हुए वह तुरंट जाग गया। फिर वह हरस्त को डांगते हुए कहता है कि उसके गोता खोरी के दिन खत्म हुगए है क्योंकि उसके हाथ अलग का वाउध Κात्म हगय। कि मिच खुद को प्रार्थना में लगा देता है जब वह रेडियो स्टेटिक सुनता है तो वह सोजाने ही वाला होता है लेकिन जब वह जाज करने के लिए दौरता है तो उसे दुख होता है कि यह एक जूठा अलार्म है फिर वह हर्स्ट को देखने जाता है और पाता है कि वह गायब है Mick दूसरों को जगाता है और रेडियो का उप्योग करके हर्स्ट को बुलाता है जो गोश्टना करता है कि वह चीजों को ठीक करने जा रहा है पता चला कि हर्स्ट ने एक सूर्पहन रखा है और वह तिरिक्त oxygen tank खोजने की कोशिश करने के लिए जहाज की नावी का पीछा कर रहा है मिच उसे वापस आने का आदेश देता है लेकिन हर्स्त उसे अंदेखा कर देता है और अपने पुराने गोता खोरी अनुभवों के बारे में बात करता रहता है हाला कि वह जितना आगे बढ़ता है उतना ही वह हाइपोथमया से प्रभावित होता है और जल्दी वह ब्रम की स्थिती में प्रवेश कर जाता है जिससे वह अपने परिवार के बारे में इधर उधर भटकने लगता है जल्दी शव वाहन शिकायत करना शुरू कर देता है कि उसे कितनी गर्मी महसूस होती है और वह जमीन पर गिर जाता है अपने शरीर को रेट पर घसीता है क्योंकि वह घंटी में सांस लेने के लिए संधर्श करता है इंगल बताता है कि उन्हें गैस कार्ट देनी चाहिए क्योंकि हर्स्ट वैसे भी मरने वाला है इंगल सोचता है कि उन्हें बचाना चाहिए ऑक्सीजन और उसे धीरे धीरे दर्ड के बजाए जल्दी मर जाना चाहिए मिच स्विचार से परेशान है क्योंकि उसे नहीं लगता कि उनके पास ये चुनने की शक्ती है कि कौन मरेगा और यह ट्रिगर एक और तर्क है जब इंग्लियांड लडाई कर रहा था जोन्स विकल चुनता है और गैस काटने के लिए बटन दबाता है और जल्द ही वे उसकी सासों की आवाज सुनना बंद कर देते हैं जो पुष्टी करती है कि वह मर चुका है वे नहीं जानते कि वल जहाज के ऑक्सीजन टैंक खुजने से दो कदम दूर थे हर्स्ट को अलविदा कहने के लिए मिच प्रार्थना करती है और अपना दक्षनी ना भी सिरा पानी में फिक देती है कुछ ख़न बाद जोन्स ने फैसला किया कि चुनकी उसे काम पर गोता लगाने का मौका नहीं मिला इसलिए वह अप्ते राकी करेगा वह पानी में कूट जाता है और अपनी पत्नी को देखकर आश्चर्य चकित हो जाता है वे बिना कप्तों के बेहत खूदसूरत लग रही है वे दोनों फिर से मिल जाते हैं और चुम्बन करना शुरू कर देते हैं लेकिन जब मामला गर्म होने लगता है तो उनके मूँ से खून निकलने लगता है जोन्स घबरा जाता है और फिर से टैने की कोशिश करता है लेकिन उसकी पत्नी उसे मजबूती से पकड़ कर रखती है क्योंकि खून निकलता रहता है अचानक जोन्स ने अपनी आखे खोली और महसूस किया कि यह सब एक बुरा सपना था जब मिच ने उसकी जाच की तो जोन्स ने स्वीकार करना शुरू कर दिया कि वह ऐसा नहीं कर पाएगा और उसकी पत्नी को बच्चे को अकेले ही पालना होगा वो सोचता है कि पितात्व कैसा होता है और मिच उसे एक कहानी सुनाता है कि पहली बार अपने बच्चे को गोध में लेना कितना अद्बूत लगा उस समय हीटर खराब होने लगता है जिससे थन से मृत्यू होने की संभावना होती है सौभाग इसे जोन सुधार करना जानते हैं और घर में बने स्टीन बॉयलर बनाने के लिए पानी से भरे टैंग पर टॉर्च का उप्योग करते हैं अब उनके पास एक घंटे से कुछ अधिक समय की हवा बची है इसलिए मिच ने अपने परिवार को एक पत्र लिखकर माफी मांगने का फैसला किया कि उन्होंने उसके कहने पर भी नौकरी नहीं छोड़ी फिर वह इसे एक सीलबन प्लास्टिक बैग में रखता है ताकि बाद में यह उसकी शरीर से मिल सके इसे देखकर यादे फिर से ताजा हो जाती है लेकिन वरक्षन बादित हो जाता है जब शांती अचानक जीवन थो उठती है यही एक नौसिना का युदपोत है जो चीनी मचीर पकरने वाले जहाज द्वारा उन्हीं घंटी संदेश भीजने के बाद आया था और उन्होंने पुष्टिकी की कमपनी ने कभी किसी से संपर्क नहीं किया यह नया जहाज उनकी तलाश शुरू कर देगा लेकिन उन्हें धूनने में घंटों लग सकते हैं क्योंकि उनके पास सटीक निर्देशांत नहीं है चून की ऐसा लगता है कि वे अभी भी मर जाएंगे कोन एक विचार प्रदान करता है कि पाइपलाइनों पर ड्राइवॉल का खशतरिक्ट सिलेंद ले जाते हैं इसलिए यदि वे गैस को अपने शेश हीलियम के साथ मिलाते हैं तो वे पर्याप समय खरीद सकते हैं मिच जिजख रहा है क्योंकि वे मीलों तक बह चुके हैं और यह जानने का कोई तरीका नहीं है कि वह कहां है लेकिन एंगल बताता है कि उनके पास ज्यादा विकल्प नहीं है वैसे भी मिच योजना को मंजूरी देता है और एंगल सूट की तलाश शुरू करनी होगी एक बार जब उसे एक पाइप मिल जाता है और वह जोन्स को कॉलम के उपर की संख्या बताता है तो जोन्स मानचत्र को देखता है और उसे निकतम संभावित कुई की कक्ष में ले जाता है आगे चलने से गैस का अधिक्तम उप्योग होता है और गर्मी खत्म हो जाती है मिच उ तक पहुँचने वाला हो, उसे पता चलता है कि वह नाभी रेखा के अंत में है और वहाब और आगे नहीं बढ़ सकता, कोई अन्यविकल्प न देखकर टैंकों तक पहुँचने के लिए अलग होने का निर्ने लिया जाता है, आला चेतावनियों को नजरंदास किया जाता है और स्तंब खो दिये जाते हैं, घेंटी में लगभग कोई हवा नहीं बची है, इसलिए मिच ने दूसरा सूप पहनने और एंगल की पीछे जाने का फैसला किया, वो हलग नाभी को पाता है और सबसे खराब स्थिती से दरता है, लेकिन थोड़ा और चलने के बाद वो जमी पर बेहोश पड़ा हुआ है, उसके बदल में एक टैंक है जो उसकी नाभी को चरम सीमा तक धकेल रहा है, मिच एंगल और टैंक दोनों को पकरने और उन्हें वापस बेल पर लाने में काम्याब होता है, जोन्स उनकी मदद करता है और तुरंत इंगेंस का हेलमेट उतार द लेकिन अलार्म अचानक बच जाता है क्योंकि ओक्सीजन खत्म होने वाली होती है, मिच जॉन को नए टैंक को जोड़ने के लिए भीजता है जबकि वह कौन के लिए सी पियार करना शुरू करता है, लेकिन कोई प्रतिक्रिया नहीं होती है, मान लीजिए कि बहुत देर हो चुकी है, मिच पीछे हच जाता है और जो उन्स के साथ शोक मनाना शुरू कर देता है, जो लगभग रोने लगता है, इससे पहले कि वह कौन से थोड़ी सी हलचल देखता, जैसे ही नया टैंक खंटी में ऑक्सीजन भीजना शुरू करता है, फ्लेश बैक दो कौन दिमाग के क्षेत्र में आ जाएंगे, लेकिन उन्हें अभी भी सटीक स्थिती का पता लगाने की आवश्यक्ता है, क्योंकि तेल कंपनी बंध होने के बाद से उनके पास नक्षे नहीं है, सभी संचार, मिच बताते है कि उन्हें बीकन से सिगनल ढूनना चाहिए, लेकिन जहाज ब दिखाई दे की यह जोकिम भरा है, लेकिन अगर वे कोशिश नहीं करते हैं तो बीकन गहरे पानी की धाराओं में फंस जाएगा, मिच स्वेचा से जाता है और जब वो तयार हो रहा होता है, तो उसे अपना पत्र मिल जाता है, ताकि अगर उसे कुछ हो जाए तो वह इसे परिवार को दे सके, वो अपनी नौकरी छोड़ने के बारे में अपने परिवार के साथ हुई चर्चा को भी साजा करता है और बदले में बताता है कि उसने अपनी पत्नी को एक कार दूर घटना में खो दिया था, फिर भी वह इसके लिए दोशी महसूस करता है क्योंकि उस से लगता है कि उसने उसे मलवे से बाहर निकालने के लिए परियाप्त मेहनत नहीं की, बाद में मिच बीकन पकर लेता है और गर्बना लेटसन तक तैरना शुरू कर देता है, फिर उसे बीकन को ऊपर भीजने के लिए जोंदवारा बनाए गए स्विच का उपयोग करना प संधर्श करता है और बीकन को वापस पाने में काम्याब होता है, फिर वह अंततज बटन दबाता है और उसे उपर तैरने देता है जबकि जेली फिश उसे घेर लेती है और उसे गंक मार कर मार देती है, घंटी में जोंज तब रोता है जब वे सुनना बंद कर देते हैं, लेकिन जब वो उसे फर्ष पर फेकता है तो उसे एहसास होता है कि वह भी इसे खो रहा है और लड़के को मिच के पास जाने देता है। उसका शरीर समुद्र की तल में दूब जाता है। बाद में जोन्स एक चाकु निकालता है और दमगूटने से मौत की व्याख्या करता है बहुत धीमा है यदि बचाव करता समय पर नहीं आते हैं तो एंगल को चीजों को जल्दी खत्म करने के लिए उन्हें मार देना चाहिए क्योंकि जोन्स को नहीं लगता कि वह इसे स्वयम कर सकता है। इससे पहले की चाचा जवाब दे पाते नेवी फ्रिगेट से एक और स अचानक रुप जाता है जब नाभी जहाज के मलबे के कोन में फंस जाती है। जिससे पता चलता है कि उन्हें उपर तैरना होगा लेकिन ये कथिन होने वाला है क्योंकि उन्हें 170 फीट उपर जाना होगा और जोन्स ने कभी भी 30 से अधिक नहीं किया है। एक सूट बाकी ह जोन्स चीजों को खत्म करने के लिए तयार अपना चाको पकर लेता है। लेकिन इंगल घोशना करता है कि जोन्स सूट की साथ उपर जाएगा। जबकि वह डीकंप्रेसन में तेजी लाने के लिए रुपता है और इंगित करता है कि उनमें से किसी एक के लिए जीवित रह है। इंगल ने कबूल किया कि कार दुरघटना वाले दिन, दूसरी कार में एक बच्चा था और वह उसे बचाने में असफल रहा और अब वह एक और युवा व्यक्ती को मरने देने से इंकार कर रहा है। इसे स्वीकार करते हुए जोन्स सूट पहनता है और टैरना जाने लगता है और कहता है कि वह दरा हुआ है लेकिन जोन्स उसे इसके माध्यम से प्रुप्साहित करता है। एक बार जब जोन्स नाभी के अंत तक पहुंच जाता है तो वह हवा की गहरी सांस लेता है और सूट के बिना अंतिम 20 फीट तैरने के लिए जुर जाता है। इ जोन्स से नद्वारा भेजी गई एक नाव अंतताह उसे धून लेती है और उसे बचा लेती है। मुख्य जहास तंभों के माध्यम से कौन को बताता है कि जोन्स ठीक है। अंतताह घंटी की हवा खत्म हो जाती है और चून की पानी उसके कोने में लगभग भरने ही वाला ह होता है इसलिए वह अपनी पत्नी का हार निकालता है और आखिरी बार कोशिश करने का फैसला करता है। वह बेल से तैर कर बाहर निकलता है और उपर जाने लगता है। हालांकि वह बिना सूट के ज़्यादा दूर तक नहीं जा पाता और डूब जाता है। कुछ समय बाद जोन्स अपनी पत्नी के साथ फिर से मिल जाता है लेकिन उसके लिए उस सदमे से उबरना मुश्किल होता है जिससे वह गुजरा है